तो फ्रेंड सरकर्ट ट्रडेश चैनल में आप लोगों को बहुत-बहुत स्वागता है सब्सक्राइब में मैं पुशिक साकर आपको 2SD का निफ्टी का लेवल क्या हो सकता है इसको पर बात्चीत करेंगे तो जैसे कि आप लोग अगर हमरे टेलिग्रम चैनल पर बने हैं तो इस टेलिग्रम चैनल पर आप देख सकते हैं किस तरी किसे आज कॉल गया है हरे कॉल हरे कॉल टार्गट एचिव और हमरा इस्टूइंट का जो पॉफिट वह यूज पॉफिट आप लोगों को जो कॉल दिया था और इसके बाद भी हरे कॉल इसके बाद भी जितनी कॉल दि दोस्त यहां नेफिका आज सपोर्ट लेता हुआ है यहां फेकी सापूर्ट यह पर क्लास जो विए तो आपको पिछले पीन से बता रहा था भी तो यह जगा का है ओकि THIS जाए है हो इसगा में आज बहुत सबारे आज को टीसे पर hazard आख आए मैं सीधा इस चार्ट में जो फुल टेक्निकल आनलेसिस प्लाट्पॉम है उसके मैं बताऊंगा कल के लिए फॉस्ट लेवल होगा निफ्टी का और उसके बाद अगर किस किस लेवल पर सपोर्ट करने जब बाद यह कहां कहां तक जा सब्सक्राइब लेगा पंदरा हजार 10 दस ये लेवल आपको रहेगा और उसके बाद लेवल रहेगा वह है 151050 पंदरहजार परचास यह दो लेबल के उस्टेनफल हो जाता है अगर इसका उपर भी सस्टेनफल होता है तो यहां से पिर से एक रिफटी में आ सकता है यह मैं सोचिए जो भाइंकर ग्राबट आ गया है और नीचे जा सकता है नीचे तभी जाएंगे जब निफ्टी 14,800 से नीचे आना सुरूगा लेवल दे रहा हूं दोस्त देखेगा जिए लेवल है इस लेवल से नीचे आएगा और उसके बाद इस लेवल को ब्रेक करेगा तब यहां से और नीचे गीर सकता है और अच्छा का सा यहां से डाउन फॉल और दिखाई दे सकता है मैं चला जाओंगा चार्ट में और करेंगे वहां पे हम देख पार है रिजांगों के लिए थाटी फाइट तौज़न त्री हंडेट फॉर्ट फॉर्ट तो यह लेवल अगर आज का दिन में अचीव हो जाता है तो यहां पर थोड़ा सा रेसिस्टेंस कर सकता है कल कर दिन के लिए जो रिशिस्टेंस डाइग तो इस चीज को पर ध्यान देजेगा कि इस लेवल को टच करने के बाद अगर यहां से गिराबट आता हुआ दिखाई देता है तो आपको यहां पर क्यार कुल होना चाहिए यानि कि कल के लिए जो इंपोर्टन लेवल है 35,640 और डाउंसाइट का लेवल है 35,000 यह लेवल ओक इस लेवल के ऊपर अगर सस्टेनेबल हो जाता है तो यहां से फिर से एक रैली दिखाई दे सकता है मैं यहां पर इंटाडे के चार्ट ओपन करूं और इंटाडे पर चार्ट पे आपको जो डे हाई है उसको देखूंगा जिक्या है डे हाई तो डे हाई है आपको 35,580 के 35,550 तो इस लेवल से ऊपर अगर चलना सुरू हो जाता है तो यहां से एगेन आ सकता है इसको भूलिएगा मत जो एक सर्फ रैली आया था वो रैली थोड़ी सी कम होता हुआ दिखाई दे रहा है अभी लाइट मार्केट 3 बच कर 13 मिट कर टाइम हो रहा है और यहां पर छो 34,900 यानि कि अभी 33 पॉइट ऊपर है 34,900 का लेवल तक यहां दे डाउन फॉल आ सकता है अभी टाइम आपको 15 मिनिट के ऊपर पड़ा हुआ है तो इस चार्ट के साथ आप बने रहेगा अगर यह चार्ट इस तरीके से आप ट्रेन दिखाता है तो तब तक आपको बने रहे हमेंसा मैं यही आपको लोग को गाइड करता हूं जो आप ट्रेन या डाउन ट्रेन को समझना सीखिए जब यह डाउन ट्रेन आ चुका था एक जगा पर काकी देर रूप रहा था इस रूपने के बाद जो घूमाओं आएगा इस घूमाओं को आपको इंतजार करना है कि य यह रूप गया है तो मतलब यहां से एक चेंजमेंट आ सकता है आप लोग को फिवनासी रिट्रेस्मेंट जो हाईकनेशी कंडल आए उससे यूज करना आता होगा मैं आपको यहां पर दिखाऊंगा जो हाईकनेशी कंडल कैसे काम करता है तो हाईकनेशी कंडल पर सब्सक्राइब करता हूँ मैं नॉर्मल केंडल को करता हूँ ताकि आपको क्लियार चार्ट अंक्लियार दिशा दिखाई देए ठीक प्रेंस तो चलिए देखते हैं क्या स्थिति है तो हम आ जाएंगे और इसे दिखने के कोशिश करेंगे किस जगा पर सपोर्ट हमें अभी लग रहा है तो सपोर्ट है आपको 14,850 अभी तक यह सपोर्ट चेंज नहीं हुआ है 14,800 यह आपको बड़ी सी सपोर्ट है रेसिस्टेंस आपको ज्यादा अभी तक दिखाई देने को मिल रहा है 15,000 को उपर तो जब तक ना जब तक 15,000 को ऊपर सस्टेनेबल हो रहा है हो रहा है और पूर्साइट का सेलार इंक्रीज होता हुआ दिखाई दे रहा है 14,800 के उपर तो क्रूशेल लेवल कल के लिए है 15,000 एंद 14,800 हम चलंगे बैंक निप्टिका चार्ट में और यहां पर देखेंगे बैंक निप्टिका जो ऑप्शन चेंज आपको किस तरीके से दिखाई दे रहा है तो देखें यह और जो सपोर्ट रेशिस्टेंस के बात करें तो डिशिस्टेंस जा रहा है आपको 15,500 ज्यो मैं टिक्निकल चार्ट में बात किया हूँ जब तक ना इस रेशिस्टेंस के उपर सवार होता है ठीके मैं कभी-कभी आपको यह झाप्शेल तब तक इसको उपर भोड़े भाग नहीं पाएगा तो इस लेबल को क्लियर ली वाच किजिए कल के दिन के लिए मैं आपको फ्राइडी का सिशन में जो वीडियो बनाया था उसमें मैं क्या दिखाया था जरह एक बाद चलते हैं सबोच कोई भी एक option ले लीजिए यहां पर 14 18800 का पूट ले लेते हैं मैं क्या उसनी समझाया था कि वान मिनिट के चार्ट लगाएगा वान मिनिट के चार्ट में आपको यह स्थी दिखाई देना है यह स्थी दूनना है 9 बचकर 9 बचकर 16 मिनिट का जो कंडल है इस कंडल का हाई ब्रेक हुआ तो आपको इसको पर तो आपको तब तक एक सफिसेंट टार्गेट लेकर से निकल जाना चाहिए अगर आपको अनलेसिस नहीं आता है तो यह सफिसेंट टार्गेट लेकि हमेशा निकलना शिकिए मैं हमेंसा क्या करता हूं अगर आपको बस 10,000 रूपीज है यह एब्री डे वन थाउजन या 1500 य सारे कॉल आपको जो फ्री टेलगेम ग्रूप है यहां पर मैं लिमिटेड चार कॉल दिया था और चारो कल टार्गेट एचिव हुआ है लेकिन जो हमारा अंटर एकाउंट है उनको पूरा दिन में आज साथ से आठ कॉल दिया हूं निप्ती बैंक निप्ती सबको मिला थी और यह क्लियर एक कॉल यहां पर चार्गेट नौबच का 26 मिनीट पर कितनी पॉइंट का—onneспरों का ब्रूपे यहां का बूूपे कॉइंट है 2,000 चार्गेट इस दिन में नहोंने प्री में टेक्निकल सीखना चाहते हैं तो यह फेसलिटी स्रेप सरकार टेडर्स में है कि इस तरीके से आप फ्रीवे टेक्निकल आनलसी सीख सकते हैं कि 2000 से सीट बुक कीजिए बैलेंस 5000 हमारा कॉल से प्रॉफिट करके आप क्लास का फीज बरिए तो देर किस बात की तो फ्रेंस लास्टली मैं दो कॉल के उपर आपको ध्यान दिलाना चाहूंगा टाइटन टाइटन वान डे का चार्ट और टाइटन में बताना चाहूंगा कल के दिन में अगर यह 1500 को उ मिल सकता है दोनों स्टॉक को उपर ध्यान रखेंगा अगर निप्टी पॉजिदिफ साइड में है तो तो फ्रेंस असा करूंगा यह चोटी से वीडियो आपको काफी काम आया होंगे समझने का कोशिश कीजिए मैं किस बेस पर कहां पर क्या कॉल दे रहा हूं अगर आप श